हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ ये मलाई Ghevar की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये केसर मलाई Ghevar है मेरा और इसकी रबड़ी बहुत फटाफट से और मतलब जिसे कहना चाहिए ना आसानी से बनने वाला, लेकिन कुछ टिप्स हैं इसके, जिसे अगर आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपका Ghevar भी बिल्कुल केसर रबड़ी वाला मलाईदार बनेगा। तो टिप्स को फॉलो कीजिएगा। इसके लिए मैंने ये चार चम्मच घी ले लिया है, टेबल स्पून घी। अगर आपके पास कटोरी का नाप लेना चाहते हैं तो वन फोर्थ कर, यानी एक कटोरी का चौथाई हिस्सा आपको घी लेना है अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो। और उतना ही नाप के मैंने वाटर लिया है, बिल्कुल ठंडा पानी है ये। आप चाहो तो बर्फ़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने चिल्ड वाटर लिया है। अब इसको हम एक बार ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। इसका स्मूथ टेक्सचर इसमें ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया है, बिल्कुल बटर की तरह हो गया है ये। इसी के साथ साथ अब हम इसे इसमें आधा कप मैंने दूध लिया है, यानी एक कटोरी का आधा भाग। अगर आप कटोरी का नाप लेते हैं तो वन फोर्थ कटोरी आपको घी लेना है और वन फोर्थ ही आपको पानी लेना है और आधा कटोरी आपको दूध लेना है। दूध भी ठंडा होना चाहिए। और इसमें अब एक कप मैंने मैदा लिया है, यानी आप कटोरी का नाप वही मैं कहूँगी तो आप एक कटोरी मैदा लेंगे। लेकिन मैदा हम देखिए अलग अलग पार्ट्स में करके डालेंगे, अलग थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने और इसको एक बार ग्राइंड करने में भी हमें आसानी हो। और साथ साथ में हम जो है इसके टिप्स, सेकंड टिप्स ये है कि जब भी हम इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे, अब ये देखिए मैं सेकंड टाइप इसमें ये मैदा डाल रही हूँ, दो चम्मच ही मैदा मैं डालती हूँ इसमें, और साथ साथ इसमें थोड़ा सा चिल्ड वाटर डाल रही हूँ ताकि ये पीस जाए आराम से, इसमें लम्स ना बने कोई भी, इसका एक बैटर बन जाए अच्छा सा। ये फिर देखिए हमने इसको घुमा लिया है, एक बार चर्न कर लिया है इसको अच्छे से। ये देखिए ऐसा हो गया है बैटर, खूब बिल्कुल स्मूथ बैटर इसका इसका बनता है और फटाफट बन जाता है, हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। अब इसके साथ साथ इस समय मैं इसमें पूरा जो बचा हुआ मैदा है वो डाल दूंगी। मैं इसमें तीन बार में करके डाला है और साथ में दो चम्मच मैंने बेसन लिया है। ये हलवाई भी बेसन का इस्तेमाल करते हैं, इससे जो Ghevar का टेक्सचर है वो बहुत अच्छा आता है। और साथ ही में मैंने आपको बताया ना कि पानी लिया है मैंने, लेकिन बिल्कुल ठंडा पानी हमें लेना है, चिल्ड वाटर यानी फ्रिज का पानी हम लेंगे। आप चाहो तो बर्फ़ मिला पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाद में मैंने फिर एक कप इसमें पानी डाला है क्योंकि हमें बैटर को गाढ़ा नहीं रखना, पोरिंग consistency तक हमें इसको रखना है।
Thank you guys for watching this video. Recently we are hitting one thousand subscribers.
ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसको हम अच्छे से करके निकाल लेंगे।
Thank you a lot guys for your love and support.
पानी और डालूंगी मैं इसमें, और क्योंकि अभी मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था बैटर, और इसको हम एक बार से फिर चला लेंगे।
यानी अब इसमें मैं एक चम्मच नींबू का रस डाल देंगे और इसको फिर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार दोबारा से, और इसको हम निकाल लेते हैं एक अलग से बर्तन में। अभी भी ये बैटर मेरा थोड़ा सा गाढ़ा है, ये देखिए, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी एकदम पोरिंग कंसिस्टेंसी है इसकी। इसमें मैं अभी यहाँ पर एक कटोरी पानी मैं इसमें और डाल दूंगी। इसको मैं अच्छे से पतला करना है मिक्स करके। ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। यानी कि टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें मैंने ढाई कटोरी पानी डाला है, यानी कि आप कप का नाप लेंगे तो मैंने ढाई कप पानी इसमें टोटल यूज़ किया है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी और डाला था बस। अब ये हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है आ, हमारे घेवर को बनाने के लिए। ये देखिए ऐसा बैटर हमारा होना चाहिए, इतना पतला, बिल्कुल एक धार इसकी लगातार से एक धार गिरनी चाहिए। अब एक पैन ले लिया है मैंने मैंने ये सॉस पैन या फ्राई पैन जिसमें हम चाय बनाते हैं वही लिया है, और इसमें मैंने ये देसी घी में बना रही हूँ मैं, तो मैंने घी ले लिया है। आप कोई सा, मैंने आशीर्वाद घी का इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी घी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं या रिफाइंड में भी बना सकते हैं। और बाकी बैटर को मैंने अलग रख दिया है। थोड़ा बैटर मैंने जितने का मुझे घेवर बनाना है मैंने उतना बैटर ही निकाला है, बाकी बैटर मैंने फ्रिज में रख दिया है। आप भी ऐसे ही कीजिएगा, नहीं तो अगर बैटर गर्म रहेगा तो हमारा घेवर बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। घी अच्छे से गर्म हो गया है, ऊपर से हमने एक बार डाला है। जब इसके झाग बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, ये देखिए झाग बंद हो गए हैं, तब हम दोबारा से इसमें बैटर को थोड़ा सा डालेंगे। देखिए धार बिल्कुल भी टूट नहीं रही है, हमें ऐसा ही बैटर चाहिए, टूटनी नहीं चाहिए धार, एक साथ एक साथ आना चाहिए। देखिए बिल्कुल झाग खत्म हो जाते हैं, फिर मैं इसमें डालती हूँ दोबारा से। फिर जब ये झाग खत्म हो जाएंगे फिर हम उसके बाद डालेंगे। ऐसा हम कम से कम छः से सात बार करेंगे इस तरीके से। अभी देखिए झाग बंद हो गए हैं, फिर हम दोबारा से इसमें डालेंगे। एक बार बनाने में कम से कम हमें सात से आठ मिनट लग जाते हैं करने में इसको। इसी तरह से इसको अच्छे से सेट कर लेना है। ये बिल्कुल देखिए कितना अच्छा हमारा एक तरह से बिल्कुल सेट हो गया, और जाली इतनी अच्छी आई है इस बैटर में कि आप भी बनाएंगे। और किनारे से हम फिर इसको लास्ट में इस तरह से इसको छुड़ा देंगे ताकि ये ऊपर की तरफ से भी हल्का सा ब्राउन हो जाए। और हल्का सा सिर्फ थोड़ा सा किसी चाकू या किसी लकड़ी की सहायता से हम इसे नीचे करें।
Thank you guys for watching this video. Recently we are hitting one thousand subscribers.
देखिए सिक चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे बिल्कुल, और किसी एक स्टैंड पर हम इसको रख देंगे ताकि इसका बाकी बचा हुआ घी भी निकल जाए।
Thank you a lot guys for your love and support.
इसी तरह से मैं दूसरा भी रेडी कर लेती हूँ। ये मेरे दो, इसमें इतने बैटर में मेरे कम से कम पाँच से छः घेवर मेरे अच्छे बड़े साइज़ के, इतने साइज़ के बन करके रेडी हुए थे। अब इसको भी मैं निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स मैंने चाशनी बनाई थी, इसमें चाशनी में डाल रही हूँ। एक कप कटोरी की चाशनी बनाई थी और एक तार की चाशनी हमें बनानी है। चाशनी की रेसिपी मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। आप अगर मुझे कहेंगे तो मैं आपको उसकी चाशनी की रेसिपी दे दूंगी, और नहीं तो मेरी इससे पहली वाली सभी वीडियोस में है मेरी चाशनी की रेसिपी, जिसमें मैंने बताया है कि चाशनी कैसे बनाते हैं। सिंपल ही एक तार की चाशनी है, बस मैंने इसमें केवड़ा एसेंस डाला है, इसका इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आया था। पूरी से अच्छी तरह से हमें इसको डिप कर देना है इसमें। अब ये मैंने ये रबड़ी बनाई थी, केसरी रबड़ी बनाकर रखी थी। सिंपल दूध को सिर्फ गाढ़ा कर लिया है और कुछ नहीं किया। इसमें हल्का सा चीनी डाली थी उसमें मैंने, सिर्फ हमें दूध को रिड्यूस करना है और बस ऊपर से हम इसको बादाम, पिस्ता, काजू या केसर से इसको गार्निश कर देंगे और हमारा घेवर बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत आसानी के साथ, थोड़े से टिप्स के साथ आप इस घेवर को बहुत अच्छे से बना सकते हैं। इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट की तरह है। तो फ्रेंड्स, बनाइए, खाइए और अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching.